नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है विजी कुमार के रिए और मैं आप लोगों का अगवार फिर से स्वागत करता हूँ अपनी ओटूब चैनल जिसका नाम है सुगा क्लासिस फॉर एगरिकल्चर दोस्तों आज हम सब लोग पढ़ने वाले हैं एक competitive book of agriculture जिसका डॉक्टर निम्रा सुन्डा जी ने लिखा है इसमें आज हम लोग पढ़ने वाले हैं hearty culture में fruit production और कौन से fruit के बारे में पढ़ने वाले हैं उस fruit का नाम है papaya papaya के बारे में जो भी इस book में लिखा गया है उसके बारे में detail में पढ़ेंगे समझेंगे और कैसे याद कर सकते हैं उसके बारे में detail में जानेंगे तो चलिए सुरू करते हैं सबसे पहले हम देख लेते हैं कि जो papaya होता है उसका botanical name या फिर scientific name क्या होता है तो papaya को जो scientific name है वो है कैरिका papaya नाम से याद हो सकता है कोई पापाया के जो फेमिली है वो कोंसी फेमिली है पापाया के जो फेमिली है वो कैरी केसी फेमिली से बिलॉंग करता है एक बार फिर से बता देता हूं पापाया जो है उसका जो बोटेनिकल नेम है वो कैरी का पापाया है और यह किस फेमिली से बिलॉंग करता है यह कैरी केसी से बिलॉंग करता है पापाया इज ए पॉली गैमस प्लांट्स पॉली गैमस प्लांट्स होता है पॉली गैमस प्लांट्स क्या होता है पॉली गैमस प्लांट्स का मतलब यह होता है कि किसी एक ही प्लांट में सेम प्लांट में मेल फीमेल और बाइसेक्सुल जब तीनों तरीक अगर एक ही पोधे में तरीके की फूल लग रहे हूं एक ऐसा फूल जिसके केवल मादा जननांग हूं एक ऐसा फूल जिसमें केवल पुरुस दोनों जननांग पाए जाते हो मतलब ऐसा फूल जिसमें केवल मेल पार्ट हो और ऐसा फूल जिसमें मेल और फीमेल दोनों हो यानि कि हर्माप्रोडाइट जो फ्लावर होता है उस तरीके का तो एक ही प्लांट में जब तीन तरीके के फूल लगते हैं तो उसको हम क्या बोलते हैं पॉली गैमस प्लांट तो चुकि पापाया में इस तीनों तरीके के फूल पाये जाते हैं इसी वज़े से पापाया को पॉली गैमस प्लांट कहा जाता है produce fruits throughout the year पपाया की सबसे अच्छी quality ये होती है कि पपाया जो होता है इसके अंदर जो fruiting होती है वो throughout the year चलती रहती है मतलब इसमें जो आपको फल मिलेगा वो साल भर मिलता रहता है एक proper interval पर आपको हर पौधे से fruit जो है वो मिलते रहेंगे It is a tropical fruit and more sensitive to frost जो पपाया होता है काफी luxurious plants होता है कहने का मतलब ये है कि अगर water logging की condition हो गई तो ये सूख जाएगा अगर इसको पानी की कमी हो गई तो सूख जाएगा temperature में ज़्यादा fluctuation होगा तो खराब हो जाएगा इस तरीके से humidity बढ़ जाएगी तो powdery mildew लग जाएगा humidity घट जाएगी तो production घट जाएगा ये तमाम चीजें होती है इसलिए पापाया को काफी luxurious plants माना जाता है मतलब इसके नखड़े बहुत होते हैं ठीक एक चीज और है पापाया जो है आपका ये tropical plant होता है यानि कि इसको tropical condition में आराम से हम grow कर सकते हैं यूपी वाला region जो कि सब tropical region में आता है यहाँ पर भी आराम से हम इसको papaya को grow कर सकते हैं एक चीज पापाया में और गड़बड होती है ये frost का प्रती काफी जादा sensitive होता है frost का मतलब ये होता है कि जब ठंडी पड़ती है तो ठंडी के समय पर जो पत्तियों पर एक सफेज सी बरफ जम जाती है बहुत पतली सी माइन्यूट सी परत होती है अगर इसको आप हाथ लगाएंगे तो तुरंत वहां से हट जाएगी उस वाली के condition को क्या बोलते हैं frost condition कहने का मतलब ये है कि पपाया का जो पौधा होता है ये ठंडी को जेल नहीं पाता है अगर जादा ठंडी पड़ेगी तो इसके जो cells होती है वो damage हो जाती है yellow pigment in papaya papaya के अंदर जो yellow pigment होता है उसको क्या कहते हैं उसको कहते हैं करेकजन्थिन करेकजन्थिन नाम का एक pigment पाया जाता है papaya में इसी को बोलते हैं क्या इसी को करेकजन्थिन कहा जाता है ठीक इसके बाद हम आगे बाद करते हैं milk milk जो की papaya के अंदर पाया जाता है जिसको हम बोलते हैं lactate ये जब जिसे papaya क्या होता है कि पपाया जब हरा रहता है तो उसमें अगर हमको कहीं चोट लग जाए कभी उसमें क्या करते हैं कभी कट लग जाए तो पपाया का जो फ्रूट होता है वहां से एक सफेद कलर का दूद निकल लगता है इसी दूद को कहते हैं इसी दूद को कहते हैं पपैन पपैन के अंदर एक enzyme हता है जिसको Pepsin enzyme पहते हैं जो भी diabetic क्यों होते हैं उनकी लिए काफी अच्छा माना जाता है उनको इसको consume करने के लिए और दमा बनाने के लिए कास्मेटिक सीज बनाने के लिए इसको बहुत अच्छे से यूज हिया जाता है इन डायोसियस वेराइटी ओफ पपाया 10% male plant are planted, डायोसियस बेराइटी जो होती है पपाया की उसमें ऐसा हम सुनिश्चित करते हैं कि 100 पौधे में से कम से कम 10 पौधे जो हों वो मेल हों, डायोसियस प्लांट का क्या मतलब होता है, जब केवल एक ही प्लांट पर केवल एक ही फ्लावर पाय पपाया कही तरीके का होता है, जैसे अभी मैंने उपर ही बताया था, कोई-कोई ऐसा होता है जिसमें मेल केवल पाये जाएंगे, कोई-कोई ऐसा होता है जिसमें केवल फीमेल पाये जाएंगे, कोई-कोई ऐसा होता है मेल और फीमेल दोनों तरीके के पाये जाएंगे, इसके दोनों लिंगों को आसरित होने के लिए दो पौधे की जरूत पड़ेगी फिर से एक बार समझा देता हूं मेल किसी एक पौधे पर रहेगा और फीमेल किसी एक पौधे पर रहेगा तो अगर डायोसियस प्लांट्स है यानि कि मेल और फीमेल दोनों अलग अलग पौध कि तो उस कंडीशन में हमको कम से कम 10% मेल प्लांट का भी यूज करना चाहिए यानि कि अगर सो पौधे हम प्लांट कर रहे हैं तो सो पौधे में बीच-बीच में हमको कम से कम 10 पौधे मेल प्लांट के लगाने चाहिए मेल प्लांट से हमको फूरूट तो नहीं मिलेगा लेक 10% of the male plants should be planted in the diocese variety of papaya in a orchard for the proper pollination and proper fertilization इसके बाद बात करते हैं papaya is commercially propagated by papaya को जो commercially propagate करते हैं वो किस से करते हैं seed से करते हैं the seed rate of gyno diocese variety of papaya papaya का जो gyno diocese variety होती है उसका seed rate कितना होता है 250 से 300 gram per hectare बात समझना gyno diocese variety में क्या होता है पौधा या तो diocese होगा या तो फिर उसके अंदर gynoceum जदा होगा कहने का मतलब कि यह gyno diocese में diocese पौधा होता है लेकिन ज़्यादा तर इसमें फीमेल ही पौधे निकलते हैं फीमेल मतलब फीमेल फ्लावर ही निकलते हैं कहने का मतलब यह है कि इसमें seed rate कम लगता है क्यों क्योंकि इसमें जो पौधे निकलते हैं gyno diocese variety जो होती है पौधा की इसमें जो पौधे निकलते हैं उनके अंदर फीमेल पार्ट वाले चीजें ज़्यादा होती है मेल कम होता है इसी वज़े से इसकी seed rate कम लगती है क्योंकि फीमेल मिल जाता है हमको आराम से जिस पे पापाया लगता है तो हमको ज़्यादा पौधे लगाने की जरूरत नहीं पड़ती है महीं अगर हम बात करें जो डायोसियस वराइटी होती है पापाया की उसमें एक चोचला होता है लगबग हमको दो गुना से ज़्यादा जो seed rate है वो यूज करना पड़ता है क्यों क्योंकि डायोसियस वराइटी है जब ये धीरे से ग्रो हो जाएगी तो जब गुरो होगी तो बाद में हमको पता चलेगा कि ये मेल पौधा है और ये फीमेल पौधा है तो जो मेल होगा मेल की ज़्यादा जरूरत हमें पड़ती नहीं है ज्यादा से ज़्यादा हमको 10% जरूरत पड़ती है बाकी अगर 50% जिसे 50-50 का रेसियो अगर हम मालने राइटई में कि पर्शार पर्शन्ट निकल गया पचास पर्शनट फीमेल बांगी बहुत देंसंट चालेश परसंट बचरा यो तो हमारा बेकार गया इजी वजह से क्या करते हैं कि जो डायोसियोस प्रपाया होता है डायोसियोस वराइ़ वाला प्पाया इसकी सीड रेट ह ज्यादा रखते हैं जिससे कि हमें जो गाइनो डायोसियस चीजे हैं यानि कि जो फीमेल पार्ट वाला पौधा है वो परियाप्त मात्रा में मिल जाए तो एक हेक्टियर में अगर हम डायोसियस विराइटी का 400-500 गराम सीड यूज करेंगे तो अपना काइदे से हम एक हेक्टियर प्लांटिंग कर पाएंगे उहीं अगर गाइनो डायोसियस है जिसमें केवल फीमेल ही निकलते हैं तो हमको इसमें कोई दिक्कत नहीं है हमको 200-300 गराम पर हेक्टियर लगाएंगे और सब के सब जब फीम पाइया के अंदर से जो दूद निकाला जाता है उसी को क्या बोलते हैं लेटिक्स बोलते हैं या कई वार उसको क्या कहते हैं पपैन बोलते हैं तो एक लेटिक्स निकलता है जिसको हम क्या कहते हैं पपाया के अंदर का जो लेटिक्स निकलता है उसको हम बोलते हैं पपैन पपेन के अंदर एंजाइम पाई जाती है पेपसीन ये मैंने आपको पहले ही बता दिया था अब कार्पिन जो होता है ये पी पपाया से ही निकाला जाता है और ये जो डायोरेटिक और हर्ट इस्टिमिलेंट वाले पैसेंट होते हैं यानि कि हट डीजिस से जो परिसान होते हैं और डायोरेटिक डीजिस से जो परिसान होते हैं उनके लिए जो कार्पिन निकाला जाता है ये काफी जादा अच्छा माना जाता है इसकी treatment के लिए इन बीमारियों के treatment के लिए पपाया का जो carpin होता है वो काफी ज़्यादा important role play करता है recommended spacing of pousa नन्ह पूसा नन्ह पपाया की एक बहुत ही अच्छी वेराइटी है ये काफी dwarf वेराइटी है और ये high density planting के लिए काफी ज़्यादा यूज करी जाती है इसकी सबसे अच्छी quality यह है कि एक hectare में हम 6000 प्लांट लगा सकते हैं और इसमें plant to plant और row to row जो spacing है वो सवा मिंटर की होती है सवा एक मिंटर की 1.25 मीटर प्लांट टू प्लांट दूरी और 1.25 रो से रो की दूरी रखते हैं इसमें ज़्यादा पोधे हम लगा सकते हैं तो हमारा production भी ज़्यादा होगा ये काउंसी वराइटी है पूसा नन्हा काफी important वराइटी है जरूर से याद कर लेना पूसा नन्हा किसकी वराइ कि ठंडी के समय पे ठंडी जादा पड़े ने लगती है तंपरेचर बहुत कम चला जाता है तो जो पत्तियां होती है पत्तियों के उपर एक सफेद सी बहुत हलकी सी परत जम जाती है रात को जब आप सुबा सुबा देखेंगे तो ऐसे लगेगा लेकिन जिसे आप हाथ ल होती हैं धिरे-धिरे सूखने लगती है पापाया एज ससेप्टेबल टू वाटर लॉगिंग वाटर लॉगिंग की अगर कंडिशन होगी पापाया में तो भी पापाया काफी जादा नुकसान देता है पापाया को पापाया सूखने लगता है सबसे सीरिस डिजीज की अग कर रहे होते हैं जब पौध तयार कर रहे होते हैं तो उस स्टेज पर जादा लगता है डैंपिंग आफ अली बीमारी जब हम इसके ट्रांस्प्लांटिंग कर देते हैं में फिल्ड में तो वहां पर यह बीमारी जादा नहीं देखने को मिलती है तो एक चीज जिसकी अच्छी बात है कि में फिल्ड में जाके यह नहीं बरबात करते ही फसल को डैंपिंग आफ में क्या होता है कि जमीन के ऊपर जो पौधा निकला होता है में इस्ट्यम जैसे मान लो कि यह जमीन है इसके ऊपर यह पापाया निकला हुआ है तो जमीन के ऊपर यह जस्ट इसके ऊपर व में यहां पर इससे सूख गया है और सूख के गिर गया है तो जो जड़ पे ही सूख जाएगा तो फिर पूरा पौधा गिर जाएगा और गिर के पूरा पौधा ही सूख जाएगा एक तरीके इसी फंगल डिजीज होती है डेंपिंग ऑफ यह ज्यादा तर नर्सरी में लगता जिसकी भी नरसरी हम तयार करते हैं ज्यादा तर नरसरी में लगने वाले डिजीज है तो पपाया की भी नरसरी तयार करी जाती है तो पपाया में भी यह डेम्पिंग ओफ डिजीज है वो लगती है इसके बाद हम बात करते हैं गायनो डायसियस वराइटी यह गायनो डायसिय है उस पे निमेटोर्ड का प्रकोब भी बहुत जादा होता है इसी वज़े से अगर कोई ऐसी स्वायल है जहां पर निमेटोर्ड की संख्या जादा है या ऐसी संभावना है कि पपाया में निमेटोर्ड लग सकता है तो उस कंडिसेन में हमको पूसा मैजेस्टी जो वो बिलकुल लाल-लाल सा होता है सूर्या यह भी काफी अच्छी वेराइटी है और सन्राइज सोलो इसका जो फ्लाइस होता है वो पिंक कलर का होता है तो यह जितनी भी वेराइटी मैं आपको बता रहा हूं यह बहुत ही ज्यादे इंपॉर्टन्ट है इसमें आप कम से कम इसके साथ साथ अगर आप यह भी आद कर पाएं कि यह सभी गाइनोडायस वराइटी है पपाया की तो और भी अच्छी चीज है ठीक जिसे ताइवान ताइवान का एक करेक्टरिस्टिक से कि इसका जो पल्प होता है जो हम पपाया का खाते है वह बिलकुल रेड कलर का बल इसके बाद पूसा डेलेसियस है कॉंग हनीडियो है यह सभी अच्छी वराइटी है जो की गाइनोडायस वराइटी है वह भी किसकी वराइटी है सब यह सभी पापाया की वराइटी है इसके बाद अपना जो अगला है वह डायसियस वराइटी है पापाया की ऐसी वराइट करते हैं कौन सी पूसा जायंट को उसके बाद पूसा ड्वार्फ वराइटी है काफी अच्छी वराइटी होती है यह जरूर याद कर लेना कई बार एक जाम में पूशा जाता है स्यो थ्री और स्यो फाइटी है पपाया की यह पपायन निकालने के लिए काफी जादा अच्छी मानी जाती है पंत सीवन भी एक अच्छी वराइटी है बिटी और हाथरस गोल्ड पूसा नन्हा पूसा नन्हा एक जरूर याद कर लेना कि पूसा नन्हा कौन सी वराइटी है पहरे बाद तो पूसा नन्ह पापाया की वराइटी है, हाई देंसिटी प्लांटिंग में हम इसको लगा सकते हैं, 1.25 cm स्पेसिंग रखते हैं इसमें, और इसके साथ साथ ये भी याद करना, कि ये पूसा नन्ह जो है, ये डायोसियस वराइटी होती है, ठीक, डायोसियस वराइटी होती है, एक्स्ट्रीमली डार्फ होती है, स्टूटेबल फॉर हाई डेंसिटी प्लांटिंग, ये इतनी ज इस लीटर, पचेस लीटर, तिस लीटर की बाल्टी है, तो उसमें आप बढ़ियां मिट्टी रखके, कंपोस्ट बनाके कायदे से, कॉक्पिट से, तो आराम से उसमें आप रख सकते हैं, और इस पौध्यों को उगा सकते हैं, इतना छोटा होता है, इसके बाद एकर हम बा होगा यह नर्सरी में करेगा, उसके बाद इसका जो मेन फिल्ड में ज Mensch yn कर देते हैं, तो मेन फिल्ड में लग uni के शम्मा होती है, मैं ऐसा तो नहीं कह सकता कि नहीं लगता है, लेकिन भहूत कॉम ही मात्रा में देखने को मिलता है, जाद तर यह ज्यादर यह नर्सरी यहाई डेंपिंग आफ का हुग पाइथियं अफेनी डर्मेटम इसके बाद होता है रिंग स्पोर्ट रिंग इस तरीके से डीजीज होती है इसमें क्या होता है कि पपाया का जो एक पपाया की ऊपर एक रिंग ऐसे गोल गोल सा एक structure बन जाएगा बृत्ताकार सा एक spot बन जाता है इस spot की खास बात क्या होती है कि बिलकुल बीच में तो ये रहे गा जिसे मानलो यह एक ऐसा spot बन गया तो बिलकुल जो बीच वाला portion होगा यह तो normal रहेगा लेकिन यह जितना यह portion बच रहा है यह portion green रह जाता है यह spot बन जाता है और इसके बाहर वाला portion normal रहता है जैसे आप जतने भी spot देख रहे हैं इसमें अगर आप सब central portion देखेंगे तो central portion normal है लेकिन central portion के बगल बगल में spot बना है इसी वज़े से इसको ring spot बोलते हैं यह एक viral disease होती है जो की virus के द्वारा फैलती है इसमें क्या होता है अपर ली papaya is malted पापाया के जो सबसे उपर की पत्ती होती है वो malt हो जाती है और यह फैलता क्यों है यह फैलता है एक कीट के द्वारा उस कीट का नाम है एफिड जिसका scientific नेम होता है एफिस गॉसिफी यह आपका जो गॉसियम इस्पेसीज है उसमें भी लगता है कि मतलब कहने का यह है कि कपास में भी जो अफिड लगता है उसका विस साइंटिफिक नेम यही है ठीक तो papaya में जो ring spot लगता है उसका transmitter कौन है मतलब उसको transmit कौन करता है आपका एफिड जो है एक काउंसी एक तो ring spot और दूसरी यह papaya leaf curl इससे पहले मैंने बताई थी damping off यह कैसी बीमारी थी यह fungal disease थी तो papaya में जो leaf कर लगता है यह भी एक वाइरस की थोरग लगता है और इस वाइरस को जो फैलाने वाला कीट है वो है white fly white fly इस तरीके से रहता है और यह papaya की जो पतियां होती है उसमें पतियों का lower portion जो नीचे वाला portion होता है एक portion तो होता ह है जो सूर के direct संपर्ग में रहता है यानि कि ऊपर वाला part और एक होता है नीचे वाला part तो पतियों की नीचे वाले parts पर इस तरीके की सफेद मक्यां रहती है और इन्हें के थुरू जो यह papaya का leaf curl virus है वो एक पौधे से दूसरे पौधे तक पहुंसता है इसमें क्या होता ह है कि इस तरीका का symptom मन जाता है papaya की जो पतियां होती है वो करल हो जाती है मुड जाती है बिल्कूल abnormal से हो जाती है कि पपाया के जो पतियां है वो कैसी हो गई है बिल्कुल ऐसे गुमिच जाती है विल्कुल आपस में यह से आठ जाती है वो बढ़ती नहीं है बिल्कुल भी अगर हम इसके मैनेजमेंट की बात करें तो चाहे वाइट फलाई हो या एफिड हो इन ही दोनों को हम मैनेज देखो एक चीज में फिर से बता दे रहा हूं आपके जर्नल नालिज के लिए कोई भी डिजीज है अगर वो वाइरल डिजीज है ठीक तो वाइरल डिजीज को सही करने का वस एक ही तरीका है कि जिसकी वजह से फैल रहा है उसको रोक दिया जाए अगर आदिमी में फैल रह रहा हूं यह तो बैक्ट्रियल है को रोना जो आया था यह टिटनस यह मतलब आदमी में जितने भी वाइरस वाली डिजीज होती है उसको रोकने के लिए क्या करते हैं टीका लगाते हैं इसे तरीके से अगर पौधे में कोई वाइरल डिजीज लग रही है तो जिसकी वजह जैसे वह डिजीज फैल रही है उसको रोकना पड़ेगा जैसे अगर वाइट फ्लाई की वजह से फैल रही है तो उसको रोक दो अगर एफिड की वजह से फैल रही है तो उसको रोक दो एक चीज और अच्छे से याद कर लेना कि पापाया में जो लीफ करल है वह वाइट और रिंग स्पॉट जो है वह एफिड से फैलता है तो दोनों में कन्फ्यूजन नहीं क्रियेट करना बहुत अच्छे से याद कर लेना कई वार एक्जाम में पूछा जाता है तो लोग एफिड में और वाइट फ्लाई में ज्यादा कन्फ्यूज होते हैं तो जो रिंग स्प अधे में कोई viral disease लग रही है तो हमको उसका जो वेक्टर है जिसके द्वारा यह फैल रहा है उसको कंट्रोल करना होगा जैसे अगर हमको रिंग स्पार्ट और लिफ कर ले अगर इन दोनों को हमको रोकना है तो हमको क्या करना होगा कि फ्रूट फ्लाई और एफिड को हमको जल्दी से जल्दी मार देना होगा जब यह नहीं रहेंगे तो जो यह viral वाली बीमारी है यह फैलेगी नहीं ठीक इसको कैसे manage करते हैं अगर हम कोई systematic insecticide जैसे की ऐसी फेट एक एमेल पर लीटर के हिसाब से यह डाई मेथेओर थर्टी एसी एक एमेल पर लीटर के हिसाब से यह आई मेड़ा क्लोप्राइड इसका यह फिर कोई भी ऐसे systematic insecticide जो की इनको मार सकते हैं उसका छड़काव कर देंगे उसकी दी गई हुई मात्रा में हर insecticide की अ insecticide लेकर अगर हम प्रॉपर छड़काव कर देंगे एक से दो बार तो यह जो वाइट फ्लाई है और जो एफिड हैं यह दोनों ही खतम हो जाएंगे इनकी population खतम हो जाएगी तो जिससे हमारा जो वाइरल जी जो फैल रही है यह बच जाएगा और इसके साथ साथ जो डेंप स्क्रियर मेंगे तो बटा दूं तो in aập का management करने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना होता है seed treatment करिए और स्वायल ट्रीटमेंट करिए जब फंगस का अटेक नहीं होगा अगर सीड में भी फंगस नहीं रहेगा और स्वायल के अंदर भी फंगस नहीं रहेगा तो हमारे जो फंगस से होने वाली बीमारी है यानि डेंपिंग आफ यह नहीं होगा ठीक तो आज के लिए के वल इतना ही चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए और अपने दोस्तों तक चैनल को जरूर सेर करिए जिससे वो भी जानकारी ले सके और मेरा जो सब्सक्राइबर काउंट है वो बढ़ी जिससे मुझे और मोटिवेशन मिलता है मैं अच्छी अच्छी वीडियो आप लोगों के मिलते हैं किसी दूसरी वीडियो में तब तक के लिए इजाज़त दीजी धन्यवाद